नमस्कार दोस्तों आप से का स्वागत है मेरी YouTube चैनल All-in पंचायत में आप सभी को पता ही है मेरी YouTube चैनल All-in पंचायत है और आप अधिक से अधिक सबस्क्राइब करें जिससे आपको मेरे प्रत्यक ने वीडियो और प्रत्यक ने अपडेट की जनका प्राप्त होती रहे जी हाँ दोस्तों आज हम बहुत ही महत्पून बात पर चर्चा करने जा रहे हैं मुख्यंत्री लाडली बहना योजना दोस्तों इसमें जो है अभी सबसे महत्पून जो है सभी को लग रहा होगा कि हमारा पेमेंट क्यों नहीं आया है कई महिलाओं के खाते में एख हải रुपी की राशी नहीं आई है तो दोस्तों उसके क्या क्या कारण हो सकते हैं और उसकी पूरी सूची हम किस तरह ग्राम पंचायद दॉइस या वाइभ वाइज डाउनलोड कर सकें तो वो आप आज की वीडियो में देखेंगे ठीक है पूरी सूची बहुत मैं आप किस तरह सेब करें प्रिंट करें और क्या कारैसर से रिजेक्ट हुआ है पेमेंट वह दोस्तों आप सोई को मुक्यंद्री लाडली बहना योजना का पोर्टल तो पता ही है cm.larlybhena.mp.gov.in ठीक है जैसे ही हम ये टाइप करते हैं तो हमारे सामने कुछ इस तरह से मुक्यंद्री लाडली बहना योजना का होम पेज आ जाता है इस तरह से पोर्टल पूरी वेबसाइट आ जाती है दोस्तों जो मेरा पोड्कास्ट बना है और प्लेलिस्ट बनी है मुक्यंद्री लाडली बहना योजना के उपर आप उसमें सारे वीडियोस देख सकते हैं तो आज मैं जो आपको दिखाने जा रहा हूँ जिससे उनको एक हैर रुपे गराशी प्राफ्त हो सके उसके बारे में देखेंगे तो पूरा आप ध्यान से देखते रहेगा एक भी स्टेप मिस होती है तो आगे का आप नहीं समझ पाएंगे इसलिए पूरा ध्यान से देखते रहेगा तो चलिए हम विवागी लॉग इन पर क्लिक करते हैं न्यू विंडो उपन होगी इसके बाद दोस्तों विवागी उजर लॉग इन आपको ग्राम बंचायत का उजरनेम पासबर्ट ही डालना है लेकिन यहाँ वाड ग्राम बंचायत सेलेक्ट है आपको सलिट करना है अन्यूजर उजरनेम पासबर्ट डालने के आपको डालना है यह डालने के लॉग इन करें पर क्लिक करना है जैसे हम क्लिक करेंगे तो हमारे सामने मुख्यमंतरी लाड़ली बहना योजना का इस तरह से होमपेज आ जाएगा ठीक है यह पूरा dashboard भी आजाता आपके सामने इस तरह से दोस्तों अब जो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ वो बहुत ही ध्यान से देखेगा तो दोस्तों आपको चलना यहाँ क्लिक करना है इस तरह से यहाँ फिर यह यह क्लिक नहीं करते हैं तो आपको सीधे mouse को यहाँ ले जाना है ठीक है और इसके रिपोर्ट वाला option है तो रिपोर्ट वाले option पर आप क्लिक करना है आपको जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ रिपोर्ट सूचे जाएगी अन्तिम सूची आप देखी सकते हैं पात्र और अपात्र दोनों की हैना पंजिकत आव Zarhan Report देख सकते हैं आधाल लिंक कें दिवीटी सकरी की स्तिती रिपोर्ट देख सकते हैं ये मेरे सब पुराने वीडियों में आप देख सकते हैं आपती रिपोर्ट भी देखते हैं दोस्तों भुक्तान रिपोर्ट जो है ग्राम पंचाय जोन वार भुक्तान रिपोर्ट ग्राम या वाड वार भुक्तान रिपोर्ट आप जो मैं आपको दिखाना जा रहा हूँ आस अपल भुक्तान रिपोर्ट इसलिए हम यहां क्लिक करते हैं कुल असपन भुक्तान महिलावार यह क्लिक करने का दोस्तों यहां आपके सामने इस तरह से आगा कुल असपन भुक्तान महिलावार वर्स वही रहने दे 2023 महां भी महीर दे संभाग भी रहेगा जिला भी निष्टा भी निफा निगा है gram 5 जो ना आपको select करना तो ये आप select करने जो भी आपकी यदि आपको यहां से search करना तो search भी कर सकते हैं ठीके इस तरह से select करने अब ये जो है gram ward आप select करना चाया सबी का देख लेंगे, पहले एक कारण देख लें सभी, थोड़ा बढ़ा करके देख लेतें इसको, ये देखें दोस्तों, आसव लुक्तार ने क्या कारण है, रिजेक्ट पिवन की क्या कारण है, सबसे पहला तो अमान बैंक, आइडेंटिफायर, ठीक है, दूसरा है, खाता ब्लॉक होना या फ्रोजन होना, किवाईसी दस्तावेज लंबित होना, निस्क्री खाता होना, अधार को IIN से मेप नहीं किया गया, ये IIN क्या होता दोस्तों, ये मैं आपको अभी बताने वाला हूं, बहुत महत्पून पाइंट है, क्योंकि ये अधिक्ता लोग को यही सम आता है, NRI, NRE, PPF खाता, CC, Loan या FD खाता है या N, ये मैं आपको सब कारण दिखा दिए, ये आप देख सकते हैं पूरे कारण, अब हम फिर से स्क्रीन को छोटा कर लेते हैं, और आप आज अपल भुकतान कारण में सभी पर क्लिक रहने देते हैं, तो सभी कारण आ जाएं खुझ ये पर क्लिक करते हैं, डोस जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहां पूरी सूची आजाएगी, क्रमांग, संख्या दिखेगी, यहां पर संभाग दिखेगा, जिला, इस्तानी निकाय, जन्पत पंचायत है, या नगरी निकायत जो भी है, ग्राम पंचायत का नाम, ग्र उसके बाद भी आसवल भुकतान कारण क्या दिख रहा है यहां पर अधार not made to IIN जी यहां दोस्तों यह IIN के मैं फुल्फाम आपको पूरा बताने वाला हूँ डिटेल में समझाना वाला हूँ अच्छे ध्यान से देखिएगा आपको पता होना चाहिए IIN जो है क्या है आजिकरे वा IIN नम्मर क्या है बो मैं आपको भी दिखाना आघाना वाला हूँ तो आप बता देंगे पर बेंग शाका दौरा कारवई किया की जाएगी जरूरत पढ़ने पर शाका मुक्याले में अपनी IIN से संपर्क करेगी अपनी IT टीम से संपर करेगी तो जरुड़त पढ़ने पर शाखा क्या करेगी शाखा मुख्यले में अपनी IT टीम से संपर करेगी तो ये कारण दोस्तों भूत लोगों में आये हैं शाखा, dvt, penjigan के समय अधान, not mapped to IIN एक तो ये सबसे बड़ा कारण आया है आपका इस कारण से reject हुआ है और PDF में भी जो अपने ग्राम पंचायत में हैं सभी users को बता सकते हैं महिलाओं को बता सकते हैं कि आपका इस कारण से पेमेंट रिजेक्ट हुआ है तो आपको बेंग जाकर IIN mapped कराना है ठीक है यह कारण दोस्तों इसको पूरा PDF में सेप कर लें प्रिंट करके रख लें अब मैं आपको और जितनी सुची होगी पूरी यहां से downloaded हो जाएगी मैं कुछ और कारण दिखा रहता हूँ कुछ जगह ऐसा भी हो सकता है दोस्तों जैसे आधार number DC date from NPCI Maper by Bank Customer to Contact Hiser Bank ठीक है कई वार क्या हूँ कि आधार number जो है NPCI Server जो DVT है उससे unmaped कर दिया हो DC date कर दिया हो ठीक है तो उससे हटा दिया गया हो इस कारण जो है पेशा नहीं आये एक है रुपे का तो इसमें क्या करना पड़ा है साका से संपर करें और तुरूटी कोट के साथ आवेधन करें मतलब अपनी बेंग साका चले जाए और मापर फिर से DVT के लिए आवेधन कर दे आधार ले जाए और आधार DVT करने के लिए आवेधन कर दे जबर पड़ने पर साका मुक्यारे से अपनी IT टीम से संपर करेंगी इसमें यही आएगा अब कई जगह तो क्या हुआ है एक तो यह चीज बता दी और उता लेता हूँ अचा कई जगह भी यह भी हुआ है कि आवेधन करने अभी जो है जो DVT ही नहीं करा है यह में इरर आ रही हमारे यहाँ ग्राहक बेंग के साथ अधार DVT पंजी करन करें ठीक है तो इसमें लिखा है कि अधार नाट मेप टू अकाउंट नमबर मतला अधार लिंक नहीं अकाउंट नमबर से DVT भी नहीं हुआ तो यह सूची भी आप जो आवेधन को बता दे अधगाहक बेंग के साथ अधार DVT-15 करन करें उसी दिन सिस्टम में अपडेट करें बेंग क्या करेगी उसी दिन सिस्टम में अपडेट करेगी जैसे औपडेट करेगी तो खाते पेशा आ जाएगा एकारण दो नहीं द्यान से देख लीजिए तो सबसे पहले देखते हैं हम NPCI NPCI जिसके जरीए हमारा DBT होता है Direct Benefit Transfer के जरीए हमारा आधार लिंक एकाउंट में है ना आधार बेस पेमिन सिस्टम के अंदर गत आधार लिंक एकाउंट में जो है हमारा पेशा डारेक्ट आता है किसी भी गवर्मेंट योजना का या सबसीडी हुआ हुआ कुछ भी हो डारेक्ट हमारे बेंकाते में जो आधार से लिंक है उसमें आता है NPCI में IIN क्या है सबस्वेल हम यह देखेंगे कि NPCI में IIN क्या है फिर देखें कि एकाउंट या क्रेडिट कार्ड डेविट कार्ड में IIN क्या है तो NPCI में देखेंगे पहले IIN तो IIN NPCI द्वारा प्रतिग APBS ठीक है मैंने आपको पहले इस मंदेगा में बताया था और लाली बहना में बताया है कि इसको दो तरह से कहते है एक तो कहते है APBS जैसा यहा पर दिया APB सिस्टम मतलब S तो एक तो APBS हो गया मतलब इसका पूरा फार्म क्या है आधार Payment Bridge Psychology ठीक है आधार Payment Bridge System ठीक है और हमने पहले भी क्या देखा था आधार Based Payment System तो ABBS हो या APBS हो बात एक ही है APBS का मतलब क्या हो गया आधार पेमेंट ब्रिज सिस्टम और AVPS का आधार बेस पेमेंट सिस्टम मतलब आधार मेन दोनों का मेनिंग क्या हो गया आधार आधारित भुक्तान परनाली मतलब आधार बेस पेमेंट सिस्टम तो आधार पेमेंट ब्रिज सिस्टम बोलो या अधार बेस पेमेंट सिस्टम ठीक है तो यह है कि IIN NPCI द्वारा प्रत्यक APB S मतलब APB सिस्टम में भाग लेना याले बेंग को जारी किया गया एक अधियूती यूनिक 6 अंको का नंबर है और इसका उपयों को इस बेंग की व अधार पेमेंट ब्रिज सिस्टम में रूट किया जाना है तो यह देख लिया अब हम एक ओर डेपिनेशन देखने है वाट इस एन IIN नंबर इन बैंक अकाउंट तो बैंक अकाउंट में IIN नंबर क्या होता है इसका फुल फॉरम में IIN का इसूर इसका इसका हिन्दी बता रहा है तो इसका मैं बता रहा है तो इसका मैं बता रहा है हिंदी में अब जारी करता पहचान संख्या IIN को बोलते हैं जारी करता पहचान संख्या किसी वित्तिय संस्तान जोरा जारी किये गए क्रेडिट डेबिट या किसी अन्य प्रकार के भुकतान कार्ड नम्मर के पहले 6 से 8 अंगों की और इशारा करता है ठीके तो क्या है क्रेडिट डेबिट या किसी भी प्रकार का भुकतान कार्ड जो इसके पहले 6 से 8 अंगों की और जो है इशारा करता IIN ठीके तो जो हमने बारवर देखा कि IIN नम्मर डालना होगा वो या तो हमारे एकाउन के क्रेडिट या डेबिट कार्ड के शुरू के 6 से 8 अंगों डालेंगे 6 से 8 अंगों या फिर मैंने आपको एक डेफिनेशन रोता ही कि जो बेंग को यूनिक 6 अंगों वाला प्राप्त होता है आई ये नम्मर जिसका उप्योग बेंग कोन प्रिदान करता है या किसी क्रेडिट डेबिट कार्ड में हमारे सुरू के 6 से 8 जो नम्मर होते हैं भू होते हैं ठीके रोस्तों इसी को मैं आपको PDF में डाउनलोड करके दिखा रहा हूँ मुक्यांति लाडली बहना योजना कुल असफल भुकतान महीलावार ठीके तो ये पूरा क्रमांग संक्या दिख जाएगी वेसा वेसा इस सारे options यहां पर दिख जाएंगे ठीके वही आदार नाड मेब टू आइन शाखा डीवीटी पंजीकन के सम्मेनुली आइन संक्या दर्ज करेगी ज़रूत पढ़ने पर अपनी आइटी टीम से संपर करेगी इस सारे कारण यहां दिख जाएंगे तो इसकी पीडिया बनाकर अपने ग्राम बंचायत में भी बता दें और प्रिंट आउट लेकर प्रत्ते महीला जिनका सवल भुकतान हुआ है उनको आप निरिदेशित कर दें कि आप जल्दी से बेंग शाका जाकर आगे कारवाई पूर्ण करें ठीक है तो दोस्तों आज के लिए महीला अपडेट हमने देखा इसी तरह दोस्तों और भी कोई चोटा सा बड़ा अपडेट कोई साभी आता तो सुपर थैंक से जड़ी है या जोइन के जड़ी भी कर सकते हैं और जड़ी आप आल पोर्टल कोर्से लेना चाहते हैं तो मेंबर्शिप भी जोइन कर सकते हैं 799 की ठीक है 799 रुपेस की जो मेंबर्शिप भी आप जोइन करकर पूरी डिटेल में सारे पोटल कोर्सेज ले सकते हैं ठीक है तो आप सोईगा बहुत बहुत धन्म